एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम करेंगे August महीने के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हैं वो मैंने सारे कवर करने की कोशिश किए हैं। इसमें आपके Local, नेशनल और International Events आ जाएंगे। Local हमने अलग से भी किए हैं, आप वो भी जाके देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। जो आप लोगों का मॉक टेस्ट 8 था, इसका एनालिसिस वीडियो आपको आज मिलेगा। आपको मैं इसी लेक्चर के बाद में थोड़ी देर तक आपको बता दूंगा। अब यहाँ पे आपसे दो बातें शेयर करनी है। बच्चों के मैसेजेस अब ये आ रहे हैं कि जिस तरह से मॉक टेस्ट वो दे रहे हैं, कंपाइल्ड पूरा एक मॉक टेस्ट दे रहे हैं जिसमें उनको देखने को मिल रहा है हर एक सेक्शन। अब कुछ सेक्शन ऐसी हैं जो कई बच्चों की वीक है, जैसे कॉमर्स बैकग्राउंड वालों की आ, आप मान के चल सकते हैं स्टैटिस्टिक्स या फिर आपका जो साइंस है, कंप्यूटर्स है, वो उनको प्रॉब्लम हो रही है, या जो कंप्यूटर के हैं उन, उन लोगों को अकाउंट्स में प्रॉब्लम हो रही है, उसको किस तरह से आ, करें इम्प्रूव, या अब लास्ट मिनट में क्या ऐसी चीज़ करें जिससे उनको फ़र्क मिलेगा। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में तीन चीज़ें बोलनी थी। एक मैंने आपको बोला था मॉक टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है, इससे जब तक हमें एक टाइम फ्रेम नहीं पता था एक टेस्ट का कि कब एग्ज़ाम होगा, तो उसके दौरान हमारी तैयारी को सीरियस होकर हम कर रहे थे। तो मॉक टेस्ट ने अपना रोल बहुत ही अच्छे तरीके से निभाया है। रिवाइज आप लोगों ने सब कुछ ऑलमोस्ट कर लिया है। नोट्स हम लोग पढ़ रहे थे जिससे कि हमें एक ही जगह पे सारा रिवीजन मिल जाए। आप लोगों को मैंने स्टार्टिंग में एक चीज़ कही थी, लेकिन मैंने उस पर आपको ज़्यादा जोर नहीं दिया था देने के लिए, क्योंकि तब तक आप लोगों का ना ही सिलेबस पूरा हुआ था और ना ही आप लोगों ने तब तक रिवाइज़ की थी चीज़ें। आप लोगों को इसी ऐप पे एक सेक्शनल टेस्ट भी मिल जाएंगे, जिसमें सेक्शनल टेस्ट में आपका क्या होगा, सेक्शनल टेस्ट में आपको पर्टिकुलर सेक्शन जैसे अकाउंट्स के 20 से 20 क्वेश्चन मिल जाएंगे जिसमें सारा सिलेबस कंपाइल्ड होगा। तो अगर आप वो 10 के 10 टेस्ट यानी कि टोटल 60 होंगे उसमें test sectional section wise break किए होंगे, हर एक के 10-10 टेस्ट होंगे, तो आपको क्या होगा, हर एक के टोटल इसमें तकरीबन 1200 के करीब करीब एमसीक्यूज हो जाएंगे, जो आपको क्विक रिवीजन के लिए बहुत हेल्प देंगे लास्ट के 5 दिनों में। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग अगर अफोर्ड कर सकते हैं तो ये मैं आपको लास्ट चीज़ रिकमेंड कर रहा हूँ, ताकि आप लोगों को एक आइडिया हो जाएगा कि सेक्शनल टेस्ट में आप लोग कितने मार्क्स लेके आ रहे हैं, जिससे कि आपका पूरा कंपा रिवाइज होने में काफ़ी हेल्प होगा कि कौन सी सेक्शन आपकी वीक है, कौन से क्वेश्चन है जो आपके अभी भी गलत हो रहे हैं, तो आप उसको इन 5 दिन में रिवाइज कर सकते हैं। तो ये आप लोगों को काफ़ी हेल्प करेंगे आपका जो एग्जाम है 10 तारीख के लिए, तो आप लोग वो जाके कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं मार्च अपने टेंथ अपने August के करंट अफेयर्स की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं करंट अफेयर। आप लोगों को हमारे चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि आपकी थोड़ी सी भी हेल्प हो रही है तो। इसका पीडीएफ आपको हमारे फेसबुक ग्रुप पे मिल जाएगा, आप Instagram पे हमें फॉलो कर सकते हैं अगर आपको कोई भी क्वेरी है। और आपको इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे भी मिल जाएगा, जो इसी लेक्चर के थोड़ी देर बाद आपको वहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा आंसर्स के साथ, और वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, आपको कोई भी पैसा पे करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, मैंने अभी तक आपको डेट्स, इंपॉर्टेंट डेट्स नहीं करवाई। रीज़न क्या था, इंपॉर्टेंट डेट्स हर एक महीने में तीस से इकतीस है जिसको आपको याद करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा, तो इसीलिए मैंने इनको अवॉइड किया है। वैसे भी डेट्स याद करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, उससे बेटर ये था कि आप लोग इन करंट अफेयर्स को याद करें। लेकिन अगस्त में ये डेट आपको याद रखनी है, फर्स्ट अगस्त को मुस्लिम वुमेन राइट डे मनाया गया है इंडिया में पहली बार। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्यों मैंने आपको बताई है चीज़ें कि मुस्लिम के रिले-, अ, मुस्लिम्स के रिलेटेड, फीमेल के रिलेटेड या फिर जो पहली बार हो रहा है, तो ये तीनों मिलके हैं। इस दिन ट्रिपल तलाक को हटाया गया था और ये पहली बार किया गया है ऑब्जर्व, तो आपको ये याद रखना है, पहली अगस्त को ये किया गया था। बात करते हैं next, defence institute of advance technology Pune ने एक डेवलप किया है नया मेडिकल बेड आइसोलेशन सिस्टम, जिससे कि कोविड नाइन्टीन को हराया जा सके। इसमें है क्या, इसमें काफ़ी कम जगह में एक आइसोलेटेड बेड बनाया है जिसमें आपको चीज़ों का ध्यान देना है। तो क्या नाम रखा गया है उसका, तो उसका नाम रखा गया है आश्रय। आपको पता है वर्ल्ड, अ, इंडिया में एक हैकाथॉन होती है, वो अगर आपसे पूछे जाए किसने जीती है तो वो जीती है आपकी डीआईटी पुणे ने। आपको ये भी याद रखना है, दोनों चीज़ें आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। बात करते हैं नेक्स्ट, पहला government run inter state chopper services कहाँ से शुरू हुआ, तो आपको अब ये याद रखना है। पहला government run inter state chopper service start हुआ है, ये हुआ है स्टार्ट आपका उत्तराखंड में। इंपॉर्टेंट ये क्यों हो जाता है, क्योंकि इसमें श्रीनगर भी इन्वॉल्व है, तो आपको ये अपने आप एग्जाम में आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो पहला government run inter state chopper service start हुई है उत्तराखंड में। याद रखना आपको, उत्तराखंड की ही एक और नई कैपिटल बनी है जिसका नाम है आपका गैरसैंण। उत्तराखंड में एक जगह है उत्तरकाशी, उत्तरकाशी में आपका पहला स्नो लेपर्ड कंजर्वेशन भी स्टार्ट हुआ गया है। तो आपको ये चीज़ें याद रखनी है। अभी के लिए हमारी एक नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई है 2020 में, जिसमें टेन प्लस टू स्ट्रक्चर को हटा दिया गया है। उसकी जगह आप कौन सा ऐसा स्ट्रक्चर है जिसे फॉलो किया जाएगा या किसने उसे रिप्लेस किया है, तो उसे रिप्लेस किया है आपका five plus three plus three plus four ने। तो आपको ये याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और आपकी एच आर डी मिनिस्ट्री का नाम भी अब से हटा के क्या रख दिया गया है, एजुकेशन मिनिस्ट्री। बात करते हैं नेक्स्ट, पहली सोलर पावर्ड फेरी इंडिया की कौन सी है जिसने गुस्तेव ट्रॉव अवार्ड जीता है excellence in electric boat and boating. तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इंडिया की ही एक फेरी ने जीता है ये, और ये बहुत ही बड़ा प्रेस्टिजियस अवार्ड है। तो ये क्या नाम है उस फेरी का, तो उस फेरी का नाम है आदित्य।
आपको ये याद रखना है। Next, ministry of housing and urban affairs ने अभी के लिए दो और सिटीज़ को ऐड किया है स्मार्ट सिटीज़ प्रोजेक्ट के लिए। स्मार्ट सिटीज़ आपको पता है इंडिया में बन रही थी, टोटल कितनी थी? टोटल थी सौ, लेकिन उनमें दो और को ऐड किया गया है, तो वो दो कौन सी हैं? तो वो जो दो ऐड की गई हैं उनका नाम है लेह और कारगिल। तो आपको अब याद रखना है, ये भी पूछा जा सकता है कि अब कितनी बनेंगी, तो वो बनेंगी अब आपकी एक सौ दो। Next, Barakah nuclear power plant कहाँ पे बनाया गया है, या ये जो भी न्यूज़ में था ये कहाँ पे है? तो ये जो आपका है ये है आपका यूएई में। बैरक न्यूक्लियर प्लांट आपका यूएई में बनाया गया है। पहला है ये अरब कंट्रीज़ का, तो आपको ये नाम भी याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ यूएई में ही आपका आईपीएल हो रहा है, यूएई में ही आपका एक मिशन स्टार्ट किया गया है जिसका नाम है होप मिशन मार्च के लिए। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। आईपीएल का टाइटल स्पॉन्सर है इस बार ड्रीम इलेवन। और अगर आपसे पूछा जाए एजुकेशनल स्पॉन्सर कौन सा है ऐसा जो तीन साल के लिए रहेगा, ये टाइटल स्पॉन्सर है। इसके अलावा जो बना है वो है आपका अन अकेडमी। सऊदी अरेबिया आप यहाँ पे देख सकते हैं, सऊदी अरेबिया क्यों न्यूज़ में था? सऊदी अरेबिया में आपका जी ट्वेंटी समिट हो रही है इस बार की वर्चुअल। इसराइल क्यों न्यूज़ में था? क्योंकि इसराइल ने ही यूएई के साथ पीस पैक्ट साइन किया है अभी। और ईरान क्यों न्यूज़ में है? क्योंकि ईरान ने अभी एक रिसेंटली अपनी मिसाइल लॉन्च की है, जो अभी हम इसमें पढ़ेंगे। बात करते हैं हम नेक्स्ट पे। Which country has decided to mint a coin to honour Mahatma Gandhi? अब महात्मा गांधी को सम्मानित करने के लिए उनके लिए एक कॉइन को मिंट किया जाएगा, तो ये किसने किया है? तो ये किया है आपका यूनाइटेड किंगडम ने। बात करते हैं नेक्स्ट पे। कौन सी स्टेट है जिसने लॉन्च किया है या एक innovative virtual cyber crime awareness programme जिसका नाम रखा गया है ई रक्षाबंधन। ई रक्षाबंधन का को किसने शुरू किया है? ये basically cyber crime awareness programme होगा, तो ये स्टार्ट किया है आंध्र प्रदेश ने। आंध्र प्रदेश आ, हमारे इंडिया की आ, जितनी भी लिटरेट स्टेट है उसमें लास्ट में रही है, आपको ये भी याद रखना है। पहले पे केरला थी। तेलंगाना ने भी एक मिलता जुलता लॉन्च किया है जिसका नाम है आपका साइब हर, तो आपको ये याद रखना है। और उत्तर प्रदेश ने क्या लॉन्च किया है? उत्तर प्रदेश ने किया है दुराचारी, जिसके तहत जितने भी अगर कोई क्राइम होता है विमेन के अगेंस्ट तो उस पर काम किया जाएगा, मिशन दुराचारी। तो बात करते हैं next, which IIT institution has been conferred the Gandhian Young Technology, uh, Technological Innovation Award 2020 for developing a mechanism for generating electricity from wet cloth. तो गीले कपड़ों से इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए अभी अवार्ड मिला है, किसको मिला है, कौन से आईआईटी को मिला है? तो वो मिला है आपके आईआईटी खड़गपुर को। तो आईआईटी खड़गपुर को आपको याद रखना है। इसके अलावा इंडिया का पहला स्नो लेपर्ड कंजर्वेशन सेंटर बनाया गया है, मैंने भी आपको बताया कहाँ पे बन रहा है। ये बन रहा है आपका उत्तरकाशी में, उत्तरकाशी आपका उत्तराखंड में है, तो इसको आपको याद रखना है। इसी के साथ eye mask mobile COVID nineteen testing शुरू की है गई है कंटेनमेंट जोन में किस स्टेट के द्वारा, तो ये की गई है स्टार्ट तेलंगाना के द्वारा। तेलंगाना की ही अभी मैंने आपको बताया मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रोग्राम है एक, जिसका नाम है आपका साइब हर। ये भी साइबर क्राइम जितने भी होते हैं वुमेन के अगेंस्ट, उसके लिए अवेयरनेस प्रोग्राम है, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट की अगर हम बात करें, एमडी और सीईओ कौन बने हैं एचडीएफसी बैंक के। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि एचडीएफसी अभी इंडिया का टॉप बैंक डिक्लेयर किया गया है। इसी के साथ एचडीएफसी के जो एमडी सीईओ थे वो स्टार्टिंग से लेके अभी तक आदित्य पुरी थे, लेकिन पहली बार ये अब चेंज होंगे जब से बैंक बना है। इनकी जगह कौन आएगा, तो वो आएंगे आपके शशिधर जगदीशन जी। तो ये आपको याद रखना है। एचडीएफसी बैंक में ही चाइना के बैंक ने भी इन्वेस्टमेंट की है और तकरीबन 1.1% शेयर जो है वो खरीदा है एचडीएफसी बैंक का। बात करते हैं नेक्स्ट पे, chairman of high level group HLEG एक बनाया गया है, यानी कि एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट। इसको जो कमेटी है इसको बनाया किसने है, तो ये फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन ने बनाया है। अगर आपसे पूछा जाए फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के हेड कौन है, तो वो हैं आपके एन के सिंह। तो कौन हेड करेंगे इस एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट टीम को या चेयरमैन होंगे, तो वो होंगे आपके संजीव पुरी जी। इसी के साथ आपको जो चीज़ याद रखनी है वो ये कि जो अभी आपकी फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन बनाई गई है इसके हेड हैं एन के सिंह। इनमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। इनका बेसिकली आपको पता है फार्मर्स की इनकम जो है उसे डबल करने के लिए कमेटी बनाई गई है। तो बात करते हैं नेक्स्ट पे। अभी अभी एक नई जो कस्टमर मार्केटिंग कैंपेन स्टार्ट किया गया है मोर टुगेदर, ये किसने किया है? आप लोगों ने टीवी पे भी ऐड देखी होगी या फिर आपको ये ऐड हर जगह दिखी होगी। तो ये स्टार्ट की गई है फेसबुक के द्वारा, तो आपको ये याद रखना है फेसबुक ने इसको स्टार्ट किया है। फेसबुक का ही एक इनिशिएटिव है गोल, जिसको किसके साथ मिलकर स्टार्ट किया गया है, तो ये किया गया है आपका ट्राइबल मिनिस्ट्री के द्वारा। तो आपको ये भी याद रखना है, फेसबुक का है। गूगल ने अभी स्टार्ट किया है एक नियर बाय शेयर, और इन्होंने क्या किया है, एक इन्होंने ब्रेल कीबोर्ड बनाया है, तो उसका नाम क्या है, तो उसका नाम है टॉक बैक। तो आपको ये भी याद रखना है। बात करते हैं हम नेक्स्ट पे। एलजी कौन बनाए गए हैं जम्मू कश्मीर के? एलजी चेंज हुए थे August में, आपको पता है। जो हमारे पहले थे जीसी मुर्मू जी, उनको बना दिया गया है। क्या बना दिया गया है आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। अब बात करते हैं यहाँ पे कौन है एलजी जो नए अपॉइंट हुए हैं, वो हैं आपके मनोज सिन्हा जी। बात करते हैं नेक्स्ट पे।
यहाँ पे अभी तक फिलहाल जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, चार किसान रेल ऑलरेडी चल चुकी है, लेकिन पहली कब चली थी और कहाँ से कहाँ तक चली थी आपको याद रखना है। किसान स्पेशल पार्सल ट्रेन जो है, या फिर हम इसे किसान रेल भी कहते हैं, ये महाराष्ट्र के देवलाली से शुरू हुई थी बिहार तक। बिहार के किस स्टेशन तक हुई थी? तो ये हुई थी दानापुर रेलवे स्टेशन। आपको ये सब याद रखने हैं दोनों के दोनों। आपसे ये भी पूछा जा सकता है या तो ये महाराष्ट्र से बिहार तक चली थी, या तो आपसे पूछा जा सकता है देवलाली से दानापुर रेलवे स्टेशन तक। तो आपको ये दोनों याद रखने हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वापस से सीएजी कौन बने हैं, ये मैंने भी आपसे क्वेश्चन पूछा, तो ये बने हैं जे एंड के के जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के पहले एलजी गिरीश चंद्र मुर्मू जी, इन्हें बना दिया गया है सीएजी ऑफ इंडिया। बात करते हैं नेक्स्ट, यूपीएससी के चेयरमैन किसे अपॉइंट किया गया है? यूपीएससी के चेयरमैन अपॉइंट किए गए हैं प्रदीप कुमार जोशी जी। प्रदीप कुमार जोशी जी को अपॉइंट किया गया है यूपीएससी का चेयरमैन। बात करते हैं नेक्स्ट, आ, दो कोस्टल विलेज हैं, आपको अब इनके नाम कमेंट बॉक्स में लिख के बताने हैं, क्योंकि ये हमने डिस्कस किए हैं, बहुत बार डिस्कस किए हैं जब हम डेली बेसिस पे करंट अफेयर करते थे। दो ऐसे कोस्टल विलेजेस हैं जिन्हें सुनामी रेडी अनाउंस किया गया है यूनेस्को के द्वारा। अब आपको बताना है कि ये कहाँ पे है, तो ये है आपके उड़ीसा में। तो उड़ीसा के दो ऐसे गांव हैं जिनको सुनामी रेडी किया है कि कल को अगर वहाँ पे सुनामी भी आ जाती है तब भी इन्हें बहुत कम नुकसान होगा, क्योंकि ये सुनामी रेडी हैं। बात करते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक मलयालम मूवी है जिसको अभी अवार्ड मिला है twentieth New York Indian film festival में, तो उस मूवी का नाम क्या है? तो उस मूवी का नाम है मुथोन। तो आपको ये याद रखना है, मलयालम मूवी है, कहाँ पे मिला है? New York Indian festival festival में। बात करते हैं नेक्स्ट पे, एक काइपर प्रोजेक्ट जो है वो स्टार्ट किया गया है, एक सैटेलाइट है, तो ये किसकी है बेसिकली जिसको अभी अप्रूवल दे दिया है यूएस फेडरल कम्युनिकेशन कमीशन ने, तो ये किसकी है? तो ये है अमेज़ॉन की। अमेज़ॉन के जो मालिक हैं वो हैं जेफ बेजोस, और जेफ बेजोस के बारे में आपको पता है कि ये दुनिया के इस समय रिचेस्ट इंसान है। इंडिया के कौन है? तो इंडिया के हैं आपके मुकेश अंबानी जी। बात करते हैं नेक्स्ट पे, आ, कावाकास एक मिलिट्री, मल्टीलेटरल मिलिट्री होनी थी जिसमें इंडिया ने पार्टिसिपेट करना था, लेकिन इंडिया इसमें पार्टिसिपेट करने नहीं गया था। ये बेसिकली कहाँ की थी और किसकी थी? तो ये मिलिट्री एक्सरसाइज है आपकी रशिया की। इंडिया रशिया के साथ एक और करता है जिसका नाम है इंदिरा। इंडिया ने रीज़न कोविड नाइन्टीन का दिया था, लेकिन चाइना और पाकिस्तान इसमें दोनों पार्टिसिपेट कर रही थी, इस वजह से ये नहीं गए थे। तो ये आपको याद रखना है, रशिया के साथ इंडिया करता है इंदिरा, चाइना के साथ इंडिया करता है हैंड इन हैंड।
और अगर हम बात करें जापान के साथ हम करते हैं, दो से तीन करते हैं, सैन्य मैत्री करते हैं, और सिंगापुर के साथ हम करते हैं बोल्ड कुरुक्षेत्र। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ICC men T twenty world cup 2021 का कहाँ होगा? ये क्वेश्चन मोस्ट ट्रिकी क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों का एग्जाम में। क्यों? क्योंकि अभी आपको पता है 2020 में आप लोगों का वर्ल्ड कप था इसी महीने में, लेकिन वो नहीं हो पाया कोविड की वजह से और उसे पोस्टपोन कर दिया। ये कहाँ पे था आपका टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप? ये था आपका ऑस्ट्रेलिया में। लेकिन अगर अब हम आपसे बात करें तो ये 2020 का अगर पोस्टपोन हुआ है तो ये क्या 2021 में होगा? नहीं, 2021 का वर्ल्ड कप ऑलरेडी इंडिया में ही होना था, तो जो 2020 वाला है वो पोस्टपोन होकर बाद में होगा, लेकिन 2021 वाला इंडिया में ही होना था, तो आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। अगर आपसे पूछा जाए man T twenty world cup 2021 का कहाँ होगा, तो वो आपका इंडिया में ही होगा। बात करते हैं नेक्स्ट में, इनमें से जीआई टैग किस किस चीज़ को मिला है, आपको ये दो तरीके से याद रखना है। इन तीनों को आपसे पूछा जा सकता है, खाजे, मोयरा बनाना या हरमल चिली किस किस स्टेट की है चीज़ें जिसे जीआई टैग मिला है, तो ये गोवा की है। इसी के साथ जम्मू कश्मीर के किसको मिला है, तो वो मिला है आपका केसर को, यानी कि सैफरॉन को जीआई टैग मिला है। इसी के साथ जो हमारी डल लेक है इसे किस जोन में डाला गया है, इसे इको सेंसिटिव जोन में भी डाला गया है, आपको ये भी याद रखना है। बात करते हैं नेक्स्ट, एक नई फाइल शेयरिंग जो फीचर है वो स्टार्ट किया गया है near by share for Android phone. तो ये किसने किया है? अभी आपको पता है जम्मू में, जम्मू कह रहा हूँ, इंडिया में बहुत सारी ऐप्स, चाइनीज़ ऐप्स को बैन कर दिया गया था, जिसके आ, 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 एक ऐप थी हम लोगों की शेयर इट और एक थी हम लोगों की कैम स्कैनर, जो काफ़ी ज़्यादा यूज़ होती थी। तो शेयर इट का ही एक ऑल्टरनेटिव लाया है कौन? गूगल, जिसका नाम क्या रखा है? नियर बाय शेयर। और कैम स्कैनर का क्या लाए हैं? एक आता है आपका सेल्फ स्कैन। सेल्फ स्कैन किसका है? तो ये है आपका वेस्ट बंगाल का। और एक कैम स्कैनर का आपका एक आईआईटी भी लेके आया है, आपको बताना है उसका नाम क्या है और कौन सा आईआईटी लेके आया है। ये हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था। बात करते हैं नेक्स्ट में, आप लोगों को पता है प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग होती है। प्रायोरिटी सेक्टर में काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं, एग्रीकल्चर हो गया, एजुकेशन हो गई। तो एक ऐसा सेक्टर है जिसे इस बार ऐड किया गया है आरबीआई के द्वारा, तो उसका नाम क्या है? कौन सा सेक्टर ऐसा है जिसे प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में रखा गया है, यानी कि बैंक जो लोन देते हैं इतने परसेंट उन्हें इन इन कैटेगरीज में देने ही होते हैं। तो स्टार्टअप्स को भी अब इस कैटेगरी में ऐड किया गया है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। बात करते हैं नेक्स्ट, संस्कृति मॉडल स्कूल बनाए गए हैं यानी कि ओपन किए जाएंगे to improve the quality of education. तो ये कहाँ से या कौन स्टार्ट करेगा? तो ये स्टार्ट करेगा हरियाणा। हरियाणा लॉन्च करेगा संस्कृति मॉडल स्कूल्स। बात करते हैं नेक्स्ट पे, पब्लिक एंटरप्राइजेज सिलेक्शन बोर्ड की चेयरमैन कौन बनी है सेल की? अब यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये पहली बार विमेन बनी है सेल की हेड, सिलेक्शन बोर्ड की जो चेयरमैन है वो। तो क्या नाम है उनका? तो उनका नाम है सोमा मोंडोल। तो आपको इनका नाम याद रखना है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन बनाया गया है, अभी तक आप लोगों को इसका नाम पता चल चुका होगा, स्पुतनिक फाइव। किस कंट्री ने इसको अप्रूवल दिया है या लॉन्च किया है? तो ये किया है रशिया के द्वारा। बात करते हैं नेक्स्ट, कौन सी कंट्री है जिसने अभी एरो टू मिसाइल या अपना डिफेंस सिस्टम जो है मिसाइल उसको सक्सेसफुली टेस्ट किया है? तो ये किया है इसराइल ने। तो इसराइल ने किया है एरो टू, आपको ये याद रखना है। Our only home a climate appeal to the world, ये मैंने आपको कल भी बताया था, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। क्या नाम है इसका बुक का? Our only home a climate appeal to the world, किसने लिखी है? दलाई लामा ने लिखी है। पोप फ्रांसिस ने कौन सी बुक लिखी है? हमने कल डिस्कस की थी, आप लोग ये कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। बात करते हैं next, Swachh Bharat mission academy. अब इस वर्ड पे आप ध्यान दें, अकेडमी जो है स्वच्छ स्वच्छ भारत मिशन की वो कहाँ पे बनेगी? तो वो बनेगी आपकी न्यू दिल्ली में। आपको इसको भी याद रखना है, न्यू दिल्ली में बनेगी ये। बात करते हैं हम यहाँ पे, अभी August में ही क्या हुआ था कि अब जो भी आपके माता पिता की प्रॉपर्टी है उसमें बेटियों का भी पूरा हक होगा। ये किस एक्ट के अंडर कहा गया है? तो ये कहा गया है आपका हिंदू सक्सेशन एक्ट 2005। तो आपको ये याद रखना है, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वापस से, इतना आसान है ये। एक कौन से ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म ने अभी स्टार्ट किया है कैंपेन जिसका नाम है इतना आसान है? तो ये भी किया गया है आपका अमेजॉन के द्वारा। इंपॉर्टेंट है ये चीज़ें, आपको याद रखनी है। आ, अभी के लिए ट्राइबल फ्रीडम फाइटर्स म्यूजियम जो है वो बनाए जा रहे हैं, छः से सात इन्हें बनाया जा रहा है, लेकिन आपको याद रखना है सबसे बड़ा कहाँ पे किस स्टेट में बनाया जा रहा है। तो ये सबसे बड़ा जो बनाया जा रहा है वो बनाया जा रहा है आपका गुजरात में। अगर आपसे पूछे जाए कि स्टार्टअप इंडेक्स में किस स्टेट ने टॉप किया है तो वो भी गुजरात ने ही किया है, आपको ये भी याद रखना है। कौन सी ऐसी पहली प्राइवेट कंपनी बनी है जिसने टेस्ट रॉकेट की एक अपना जो है उसको लॉन्च किया है, जिसका नाम क्या रखा गया है? रमन। अब आपको ये दोनों याद रखना है, इंडिया की पहली है। इंडिया की स्पेस एजेंसी कौन सी है आपको पता है, इसरो है, लेकिन पहली बनाई गई है जो कि प्राइवेट है, क्या नाम है? स्काई रूट एरोस्पेस। इनका क्या नाम है, जो रॉकेट लॉन्च किया था उसका नाम है रमन। तो ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है।
क्लीन क्लीन प्लेट कैंपेन किस कंट्री ने शुरू किया है अभी रिसेंटली? क्लीन प्लेट कैंपेन को शुरू किया गया है चाइना के द्वारा। इंपॉर्टेंट है, आपको ये नाम याद रखने हैं। इसी के अलावा अगर हम बात करें शौर्य केजीसी कार्ड, जितने भी आपके मिलिट्री या पैरामिलिट्री प्रोफेशनल्स होंगे उन लोगों को एग्रीकल्चर लोन देने के लिए किस बैंक ने शुरू किया है ये? तो ये किया गया है आपका एचडीएफसी बैंक ने। ये आपके एसबीआई के मेंस में भी अभी रिसेंटली पूछा गया था। तो बात करते हैं हम नेक्स्ट पे। सृजन जो एक इनिशिएटिव है या पोर्टल जो है वो लॉन्च किया गया है किस मिनिस्ट्री के द्वारा? सृजन जो लॉन्च किया गया है ये किया गया है आपका मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा। तो बात करते हैं हम नेक्स्ट पे। कौन सी स्टेट है जिसने टॉप किया है अमृत में? अब अमृत क्या है? Atal mission for rejuvenation and urban transformation scheme. तो किस स्टेट ने इसमें टॉप किया है? तो इस स्टेट में टॉप किया है आपके उड़ीसा ने, जिसके दो विलेज ऐसे हैं जो आपके सुनामी रेडी भी हैं। आपको ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है ये वाला आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। बात करते हैं नेक्स्ट, वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप का टाइटल किसने बार जीता है, किसने जीता है? और ये लगातार छठी बार इन्होंने जीता है। स्नूकर चैंपियनशिप वर्ल्ड की किसने जीती है? ये जीती है रॉनी ओ सलिवन ने। अब अगर आपसे पूछा जाए इंडिया के एक स्नूकर प्लेयर हैं बहुत फेमस जिनका नाम है पंकज अडवाणी, लेकिन नेशनल इस बार ये टूर्नामेंट नहीं जीते थे, वो किसने जीती थी? वो जीती थी आपके आदित्य मेहता ने। तो आपको उनका नाम भी याद रखना है। बात करते हैं हम नेक्स्ट पे। वन अरेंज्ड मर्डर ये बुक लिखी है, कोई कौन है इसके ऑथर? तो इसके ऑथर हैं आपके चेतन भगत, इन्होंने बुक लिखी है वन अरेंज्ड मर्डर। बात करते हैं हम नेक्स्ट पे। इंडिया रेलवे कंस्ट्रक्ट कर रहा है दुनिया का सबसे टॉलेस्ट पियर ब्रिज। तो ये आपको वर्ड पे ध्यान देना है, मणिपुर में हो रहा है। पहली चीज़ आपको ये भी याद रखना है किस रिवर के ऊपर हो रहा है, तो ये हो रहा है इजाई रिवर के ऊपर। एग्जाम में आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि कहाँ पे हो रहा है, तो ये होगा आपका मणिपुर में। इंपॉर्टेंट है, एक ब्रिज आपको ये भी याद रखना है जिसका नाम है आपका अंजी खाद ब्रिज। ये भी आपकी इंडियन रेलवे बना रही है, जो केबल से होगा कनेक्टेड। कहाँ पर बना रही है? तो ये बना रही है आपके जे एंड के में। बात करते हैं नेक्स्ट पे। आरबीआई ने अभी अप्रूव किया है, ट्रांसफ़र किया है अमाउंट कितना सेंट्रल गवर्नमेंट को 2019-20 के लिए। तो ये अमाउंट आपको बस रफली याद रखना है, 57,000 करोड़ रुपीस दिए हैं आरबीआई ने। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सत्यपाल मलिक जी यहाँ पे आ, पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं ड्रीम इलेवन। मैंने आपको बता दिया आईपीएल की टाइटल स्पॉन्सर अगर पूछा जाएगा तो वो आपकी ड्रीम इलेवन है। अगर आपसे एजुकेशनल स्पॉन्सर कौन है जो बना है तो तीन साल के लिए बनी है तो वो है अन अकेडमी। टाइटल स्पॉन्सर लेकिन आपकी ड्रीम इलेवन है। सत्यपाल मलिक जी को अपॉइंट किया गया है नया गवर्नर किस स्टेट का, तो ये किया गया है आपके मेघालय का। पहले ये गवर्नर के, पहले ये जम्मू कश्मीर के थे, फिर ये आपके गोवा के बने थे और उसके बाद ये बने थे मेघालय के। तो आपको ये याद रखना है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो जो आपका ग्वालियर चंबल एक्सप्रेस वे है उसका नाम किसके नाम पे रखा गया है, कौन से पॉलिटिकल लीडर हैं जिनके नाम पे ये रखा गया है? तो ये रखा गया है आपका अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम के ऊपर। तो आपको ये भी याद रखना है। बात करते हैं next, all India football federation और sports, sports authority of India ने मिलके एक वेब प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है जिसके तहत फुटबॉल को प्रमोट किया जाएगा। तो उसका नाम क्या रखा गया है? उसका नाम रखा गया है आपका ई पाठशाला। बात करते हैं हम नेक्स्ट पे। एनीवेयर स्कूल किसने लॉन्च किया है या किसने अनाउंस किया है ये एक इनिशिएटिव? तो ये किया गया है आपका गूगल के ही द्वारा। तो आपको ये भी याद रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है ये, जब आपको सारे मिक्स ये चीज़ें दिखेंगी। इंडिया, जापान और कौन सी ऐसी कंट्री है जो मिलके सप्लाई चेन रिसिलेंस इनिशिएटिव शुरू कर रही है जिसका नाम है एस सी आर आई, अगर हम इसे शॉर्ट फॉर्म में बोलें तो इंडिया जापान के साथ कौन मिलके कर रहा है? तो ये मिलके कर रहा है आपका ऑस्ट्रेलिया। कौन सी स्टेट ने डिक्लेयर किया, को डिक्लेयर किया गया है क्लीनेस्ट सिटी ऑफ इंडिया, और ये लगातार बनी है। आपको बताना है कितनी बार लगातार हो चुके हैं अभी ये जीतते हुए अवार्ड। तो ये तो बनी है आपकी इंदौर। अगर आपसे पूछा जाए बेस्ट स्टेट कौन सी है तो आपको वो कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। छोटे राज्यों में है छत्तीसगढ़ और बड़े राज्यों में है आपकी झारखंड। बात करते हैं नेक्स्ट पे। ऑफिशियल स्पॉन्सर कौन बना है टोक्यो ओलंपिक्स का इंडिया के लिए? तो इंडिया के लिए कौन है जो ऑफिशियल स्पॉन्सर करेगा जितनी भी हमारी टीम जाएगी यहाँ से, तो ये है आपके आइनॉक्स ग्रुप, तो ये स्पॉन्सर करेंगे इसे। बात करते हैं नेक्स्ट पे। Which state has announced to re-, uh, reserve all the government job for the people of the state? तो कौन सी ऐसी स्टेट है जिसने अपने सारी गवर्नमेंट जॉब्स को अपने ही लोगों के लिए रिजर्व कर दिया है? तो ये है आपकी मध्य प्रदेश। बात करते हैं हम नेक्स्ट पे। The government of India has appointed whom as the new election commissioner of India. तो ये अब आपको बताना है किसे अपॉइंट किया गया है नया। यहाँ पे आपको दो चीज़ें याद रखनी है। पहले तो आपको याद रखना अशोक लवासा जी पहले थे जिन्होंने अब हट गए हैं। ये क्या बने हैं? ये बने हैं आपके एडीबी के वाइस प्रेसिडेंट। इनकी जगह कौन अपॉइंट हुए हैं? तो वो हुए हैं आपके राजीव कुमार जी। अब बच्चे क्या कंफ्यूज होते हैं, बच्चे इलेक्शन कमिश्नर देख के ये कंफ्यूज होते हैं। एक है आपके चीफ इलेक्शन कमिश्नर, तो ये अलग है, इनके अंडर दो आते हैं इलेक्शन कमिश्नर, तो एक आपके बने हैं राजीव कुमार जी। आपको ये याद रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। अब राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिले थे, पांच आपको याद रखने ही रखने हैं। आपको एग्जाम में क्वेश्चन ये नहीं पूछा जाएगा किसको मिला है, आपसे इस तरह से पूछा जाएगा कि ये किस स्पोर्ट से रिलेटेड है। रोहित शर्मा का मैक्सिमम लोगों को पता है क्रिकेट से है। मरियप्पन आ, कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? तो ये पैरा एथलीट हैं। Manika Batra ji table tennis player हैं, विनेश फोगाट रेसलिंग और रानी रामपाल हमारी हॉकी की टीम की कैप्टन है। तो आपको ये पांचों के पांचों याद रखने हैं, एग्जाम में हो सकता है आपसे एक ना एक पूछा जाए। हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने लॉन्च किया है एक गेम जिसका कोविड नाइन्टीन के रिलेटेड किया है, उसका नाम क्या है? अगर उससे आपका नाम पूछा जाए तो उसका नाम है आपका कोविड कोरोना फाइटर्स। ये एक बेसिकली गेम लॉन्च किया है। बात करते हैं नेक्स्ट पे, digital quality of life index के अकॉर्डिंग इंडिया का रैंक क्या है? तो digital quality of life index के अकॉर्डिंग इंडिया का रैंक है आपका 57। तो आपको ये याद रखने हैं रैंक। इस पे एक क्वेश्चन आपको ज़रूर दिखेगा एग्जाम पे। कॉर्मो जो जॉब्स ऐप लॉन्च की गई है जिससे लोग जॉब को ढूंढ सकते हैं, तो ये किसने लॉन्च की है बेसिकली? तो ये लॉन्च की गई है वापस से गूगल के द्वारा। तो आपको ये सारी चीज़ें गूगल, अमेजॉन, फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट जो भी लॉन्च करें आपको ये सारी याद रखनी है। कॉर्मो जॉब की गई है आपकी गूगल के द्वारा। बात करते हैं नेक्स्ट, इंडियन पॉपुलेशन किस साल तक जो है मोर फेमिनाइन हो जाएगी, यानी कि फीमेल पॉपुलेशन मेल पॉपुलेशन से ज़्यादा बढ़ जाएगी। किसने कहा है ये? ये कहा है नेशनल कमीशन ऑन पॉपुलेशन ने। कौन से साल तक होगा ये? तो ये होगा आपका 2036 तक। तो आपको ऑप्शन डी याद रखना है। बात करते हैं हम नेक्स्ट पे, बात करते हैं नेक्स्ट पे, UEFA champion league title किसने जीता है? तो ये टाइटल जीता है आपका बायर्न म्यूनिख ने, तो आपको इनका नाम भी याद रखना है। बात करते हैं नेक्स्ट, कौन सा ऐसा पहला फास्ट बॉलर है जिसने 600 विकेट लिए हैं और किसको लेके विकेट इनको 600 विकेट हुए थे? तो ये किया है आपका जेम्स एंडरसन ने। अगर आपसे पूछा जाए क्या ये पहले बॉलर हैं जिन्होंने 600 विकेट लिए हैं? नहीं, इनसे पहले तीन बॉलर ऑलरेडी ये कर चुके हैं। उनमें आपके मुरलीधरन हैं श्रीलंका के, शेन वॉर्न हैं ऑस्ट्रेलिया के और अनिल कुंबले हैं। लेकिन ये तीनों स्पिनर से पहले फास्ट बॉलर हैं ये जिन्होंने 600 विकेट लिए हैं, ये हैं आपके जेम्स एंडरसन। बात करते हैं नेक्स्ट पे, डब्ल्यू एच ओ ने डिक्लेयर किया है कौन से कॉन्टिनेंट को पोलियो वायरस फ्री, ये मैंने आपको कल भी बताया था। अफ्रीका कॉन्टिनेंट को इन्होंने डिक्लेयर किया है कोरोना पोलियो वायरस फ्री, तो आपको ये याद रखना है। अब इंटरनेशनल बुकर प्राइज किसको मिला है? आपको पहले तो इनका नाम याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये नाम। मैरिक लुकास रेजनिविल्ड को मिला है इंटरनेशनल बुकर प्राइज। किसके लिए मिला है? तो ये मिला है the discomfort of evening book के लिए। बात करते हैं नेक्स्ट, अब अगर आपसे पूछा जाए पहला बॉलर कौन सा है जिसने 500 विकेट लिए हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट में, तो ये हैं आपके ब्रावो वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर हैं, चेन्नई सुपर किंग्स के लिए खेलते हैं। तो आपको ये दोनों चीज़ें याद रखनी है। किसने किए हैं अगर आपसे पूछा जाए टी ट्वेंटी में 500 विकेट तो ये है आपके ब्रावो। अगर आपके वो पूछा जाए 600 विकेट, फास्ट बॉलर कौन से हैं तो वो है आपके एंडरसन, इंग्लैंड के प्लेयर हैं। नेक्स्ट की अगर हम बात करें फर्स्ट मैरीटाइम मैरीन एम्बुलेंस प्रतीक्षा जो कि स्टार्ट की गई है किसके द्वारा, तो ये किसने की है स्टार्ट प्रतीक्षा, तो ये की गई है केरला के द्वारा। केरला अभी लिटरेसी रेट में एक बार फिर से टॉप पे रहा है। लास्ट पे कौन आया है वो है आपका आंध्र प्रदेश, मैंने भी आपको बताया। और तमिलनाडु ने क्या स्टार्ट किया था, तमिलनाडु ने आपका पहला वुमेन एम्बुलेंस स्टार्ट की गई है। तो कर्नाटका ने क्या किया है, कर्नाटका ने आपकी एयर एम्बुलेंस स्टार्ट की है। तो ये आपको नाम याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा। बात करते हैं हम नेक्स्ट, ब्रिक्स गेम 2021 में कहाँ पे होंगी, तो ब्रिक्स गेम आपकी 2021 में होंगी इंडिया में। 2020 की अगर आपसे पूछा जाए ब्रिक्स की प्रेसिडेंसी, प्रेसिडेंसी किसके पास है, तो वो है आपकी रशिया। तो ये आपको याद रखना है। ब्रिक्स में पांच देश कौन से हैं, वो आपके Brazil, India, China, South Africa और रशिया। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Noor Inayat Khan has become the first Indian origin women to be honoured with blue plaque in which country. तो ये अपने आप इंडियन है, पहली हैं, वुमेन है, कहाँ कहाँ से मिला है नहीं है, तो नाम आपको याद रखना है, ये मिला है आपको यूनाइटेड किंगडम से। तो आपके लिए ये था अगस्त महीना पूरा। तो अगर आप लोगों की इससे हेल्प हुई है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे। अब बात करेंगे हम इसी के बाद अगले लेक्चर में मॉक टेस्ट 8 का एनालिसिस और मॉक टेस्ट 9 और 10 हम कब देंगे। मेजॉरिटी आपके करंट अफेयर्स जो हैं वो कवर हो चुके हैं, फिर भी जो रह गए होंगे वो मैं आपको जल्द से जल्द कवर करवा दूंगा। और एक लेक्चर मैंने आपको कहा था जिसमें मैंने आपको बोला था लास्ट में आपको बताऊंगा hub, repeater, adapter, gateway, switch ये क्या होते हैं, क्योंकि इस पर भी आप मान के चलें एक क्वेश्चन आपका एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा। तो चलिए आज इतना ही रखते हैं, मिलते हैं कल नए लेक्चर के साथ। Okay guys, bye bye, take care, all the best. पढ़ते रहें, बस अब टाइम थोड़ा सा ही है, सिलेक्शन आप लोगों के पास में होगी।